दोसτοं हम लोग बात करेंने वाले हैं ऐसे games के बारे में जिन games के थे में दोस्तों आप लोग बहुत इंची ग्रफिक्स दिखने के रिखने के लिए मिल जाएंगे और अगर आप लोग को वीडियो देखने के बाद में अच्छी लगे जाएगा शेयर कीचीग अपने दोस्तों के सात में और अब अगी तक आप लोग चैनल पर नहींद सोचभा सिरिग करती है अगर में बसा करें यह दोस्तों के अंदर में आप लोग Echo और आपने दोस्तों के सात में टीम मना करके ऐसे लिकीशनु पर शुन पर सेfund detto आप लोगो बहुत सारी टीम्स देख नेकले मिल जाएंगी from all around the world. उनसे आप लोग fight करेंगे, उन्हें हराएंगे और जो last person standing होगा, वो इस game को जी जाएगा. यह सुपी चीज से तो आप लोगो पता है, लेकिन क्या आप लोगो पता है और बात करते हैं, आपर से आप लोगो अपने series मायने वाले second game की और भूनकर के आता है दोस्तो, प्रहा. दोस्तो प्रहा एक RPG game है, जिसके अंदर में आप लोगो various characters देखने के लिए मिल जाएंगे, जाहे दोस्तो वो female और male हो, बड़े-बड़े bosses को, bosses आएंगे, जिनसे आप लोग fight करेंगे, बहुत ही अच्छा RPG genre है, और अगर में बात करें इस game के size की, तो वो है दोस्तो 5 GB के असपास, यानि कि 5 GB से भी जादर कही size आप लोगो इस game का देखने के लिए मिल जाएगा, जिसके अंदर में आप लोगो basically same, वो ही genre देखने के लिए मिल जाएगा, बहुत सारी cars होगी, race track होगा, लेकिन नहीं, इस game की खासी है ता है इस game की graphics, बहुत अची graphics आप लोगो देखने के लिए मिलने वाली है, चाहे मैं बात करूँ road की textures की, पीचा है कार की detailing की, वही पर जो tires होते हैं कार के, जो पूरा look आएगा, वो आप लोगो बिल्कुल realistic देखने के लिए मिलता है, इसलिए great autosport के racing game का, हम लोग इतने time से wait करे थे, और जब ये final legal की आया, तो हमें बहुत ही कवाल के results देखने के लिए मिले हैं, लेकिन वही बात है कि game का size है, दोस्तो 6 GB का spas, यहां बहुत ही बड़ा size game का, काफी अच्छा game है, बहुत अच्छी racing है, drift smart में काफी साथ मज़ा आता है, drag racing मिलती है, बहुत सारी cars मिलते हैं, जिन आप लोग use कर सकते हो, race tracks बहुत सारे हैं, लेकिन size भी काफी बड़ा है, तो यह भी दोस्तो इसलिए इस list में अपनी इसे का बना पाया और याई होप आप लोगो ये game भी पसना आया होगा, चली बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं, हापर सब लोग अपने series में आने वाले fort game की, और मुनकल की आता है दोस्तो, Rangers of Oblivion, दोस्तो, Rangers of Oblivion, अगेन एक RPG गेम है, लेकिन इस game के अंदर में आप लगो बहुत सारी चीज़े अलग देखने के लिए मिल चाहेंगी, चाहे मै आप लोगो एक open world environment, जिसमें आप लोग अपने character को लेकर के कहीं पर विजा सकते हैं, वो नई नीजगा को explore करोगे, चीज़े डिसकवर करोगे, आप लोग आस पास से काफी सारी treasures देखने के लिए मिलेंगे, प्लस, यहाँ पर से मिलने वाले हैं दोस्तो, आप लोग काई स सारे टाइप के animals, लाइक dragons हो गए, होर्स वागेरा, जिन पर लोग राइज भी कर सकते हैं, उन्हें टेम भी कर सकते हैं, और उनसे fight भी होगी, हाँ यहाँ पर से आप लोगो बहुस से stages भी देखने के लिए मिल जाएंगी, तो यह काफी अच्छा गेम है, अगर आप लोग locations और बहुत सारे missions, जिन mission को complete करने के लिए, आप लोगो चाहिए होगे high tech blasters और guns, उन्हें सभी को आप लोग हासल करेंगे, कुछ को grade करेंगे, और लेकर के चाहेंगे उस मैदान में, जहाँ पर इसा आप लोगो find out करना होगा रास्ता, एगर आप लोग रास्ता ढूंड ल करते हैं, आपर से आप लोगो अपने series में आने वाले 6th game की और वो निकल कियाता है, दोस्तो, Republic, Republic एक बहुत जादा high graphic game है, हलाकि मुझे हर गेम के बारे में बोलना पढ़ रहा high graphic है, लेकि यार दोस्तो, जब है तो है, करें क्या, high graphic game है, बहुत ही अच्छा character है, यहाँ आ कुछ abilities है, जिनका आप लोगो सही वक्ताने पर या फिर सही समया पर यूज़ करना होगा, यहाँ से बहार निकलने के लिए, इतना ही नहीं, दोस्तो, कही बार आप लोग की सामने आने वाले है enemies, जिनसा आप लोगो fight मे लेनी होगी, चुपना भी होगा, और story में लेवाली बहुत ही जाद ब्यूटिफु लोकेशन्स होगी, चाहे मैं बात करूँ ओपन वर्ल एन्वामेट की, जहाँ पर से आप लोगो काफी ब्यूटिफुल सिटी मिलेगी, बहुत ही जाद कमाल की सीनरीज और लेंडिस्केप्स मिलेंगे, जिन में आप लोग जाने वाले हैं, इस गेम को प्लस पॉइंट होने वाला है, जिसको टेंसरें काफी दिनों से लेकर के आना चाहती है, और अभी फाइनली आप लोगो बहुत जल्द एन्वाटिवाइसिस पर देखने के लें, बिल चाहेगा, आप लोग इसे थर्ड पाइटी साइट से भी जागर के चेक तो डेफिनिटल जगर के इस गेम को ट्रॉय कीजएगा, और अगर मैं बात करें इस गेम के साइस की, तो वो निकल के आता है दोस्तो 5.8GB, यानि कि यह भी 6GB के आसपास का गेम है, तो इस वीडियो में आने वाले सभी गेम लगबग आप लोगों ने देखे होंगे, चार, अगर सारे डीटर डाउनलूड कर लेता है, तो आपके फोन में लगबग 9GB के आसपास का स्पेस गेरने वाला है, और अगर बात को दोस्तों अगरेम की तो यहाँ पर साप लोगों मिलने वाली है, डिफरेंट डिफरेंट केरेक्टर की पूरी की पूरी की पूरी की पूरी तो काफी अच्छा गेम है, यह भी और अगर आपके अच्छा के से ट्राइग करना चाहें, तो कर सकते हो, तो गाइस यह थे वो सारे के सारे गेम्स जो कि आप लोग आपके Android स्मार्टवोन के वपर देखने के लिए तो मिलते हैं, लेकिन उनका साइस आप लेको बहुत ही अच्छी ग्राफिक्स वाले हो, तो भाई मैं लेकर के आगया हूँ, और अब बार या आती है आप लोग कि अगर आप लोग को हमारी आज के वीडियो पसंद आई हो, तो जल्दी से स्ट्राइब करना क्या है, आप लोग करना है वीडियो को लाइक, शेयर करना है अपने द